दोस्तों, आपके अपने YouTube channel India world 360 में आप सबका स्वागत है। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को पहले से फॉलो कर रहे हैं, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, रेड कलर का जो बटन है, साथ में बेल आइकन हिट करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे बेहतरीन इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके, बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिल सके, जिससे आप स्टॉक मार्केट से एक अच्छा खासा पैसा आप बना सकें। बात करते हैं, अभी आपने थंबनेल में देखा होगा कि तीन स्टॉक हैं जो बुक वैल्यू से तीन से चार गुना सस्ते मिल रहे हैं और वाकई डेप्ट फ्री कंपनी आप अपने सामने देख सकते हैं। ये स्टॉक पहला स्टॉक है जो बीएसई लिमिटेड पे लिस्टेड है, बीएसई पे लिस्टेड है केवल, और मार्केट कैप की बात करें मात्र चौवन करोड़, एक माइक्रो कैप कंपनी। बस ध्यान दीजिएगा, इन तीनों स्टॉक को बताने से पहले मैं डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि ये तीनों स्टॉक माइक्रो कैप कंपनियां हैं और हाई रिस्क हाई रिवार्ड्स वाली हैं, तो अपना खुद का एनालिसिस कर लीजिएगा और अपने financial advisor से पूछने के बाद ही आप इसमें एंट्री लीजिएगा। मेरा खुद का व्यू जो है मैं आपके सामने रख रहा हूँ और मैं बहुत ही एनालिसिस करने के बाद ही, बहुत रिसर्च करने के बाद ही कोई स्टॉक आपके सामने लेके आता हूँ। मार्केट कैप चौवन करोड़ का है, करंट प्राइस छियासी रुपये पे है और हाई इसका देख सकते हैं एक सौ चौवालीस है, लो इसका चौंतीस रुपये अस्सी पैसे का। स्टॉक भी देखें एक रुपये नब्बे पैसे का, बहुत ही सस्ते में मिल रहा है। बुक वैल्यू की बात करें पाँच सौ तेईस रुपये का, तो आप समझ सकते हैं कि छियासी और पाँच सौ तेईस, तो आप चार से पाँच गुना, लगभग पाँच गुना के आसपास, पाँच गुना से भी ज़्यादा, साढ़े पाँच गुना ये सस्ता मिल रहा है स्टॉक अपने बुक वैल्यू से। डिविडेंड कंपनी देती नहीं क्योंकि छोटी कंपनी अभी ग्रोइंग फेज में है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय देख सकते हैं आप 23.1 का है, रिटर्न ऑन इक्विटी आप 30.5 का है, फेस वैल्यू 10 का है, समझ रहे हैं ना। ये माइक्रो कैप कंपनी और जिस दिन ये चलेगी ना छप्पर फाड़ रिटर्न दे सकती है। अब इसके बारे में बात करें ये कौन सी कंपनी है, इस कंपनी का नाम है धूत इंडस्ट्रियल फाइनेंशियल लिमिटेड। देखिए Dhoot industrial financial limited is engage in trading activities of goods and share. देखिए इस स्टॉक मार्केट में भी ये कहीं ना कहीं इनका इन्वेस्टमेंट है और साथ में ये पावर जनरेशन में भी कुछ वर्क करते हैं। आप अपना खुद का एनालिसिस भी कर लीजिएगा क्योंकि तीनों स्टॉक को सामने रखना है। मैंने अपना एनालिसिस कर रखा है, तो इसमें पैसा लगाना है तो मैं आपको अब लास्ट में बता दूंगा कि किसमें क्या क्या करना है। देखिए अभी इनका जो रिजल्ट है इस कंपनी का, जून में दो, दो करोड़ छिहत्तर लाख, फिर तीन करोड़ इक्यासी लाख, अभी ग्यारह करोड़ का है। लेकिन कंपनी अभी आप देखेंगे तो सत्रह करोड़ का प्रॉफिट में, दो करोड़ का प्रॉफिट में, अभी इधर देखेंगे आप तो कंपनी इस दिसंबर में लॉस में है। लेकिन अभी जो इनका क्वार्टरली रिजल्ट अभी नहीं आया है अब, लेकिन इस बार आप आप देखेंगे ना तो इनका ईयरली रिजल्ट जबर-, जबरदस्त है, शानदार भी है। देखेंगे तो उनतीस करोड़, चौदह करोड़, दस करोड़, इक्कीस करोड़। तो कंपनी कभी-कभी इनका सेल्स बढ़ जाता है, कभी इनका सेल्स घट जाता है, लेकिन इनके पास अदर इनकम भी अच्छा खासा हो जाता है क्योंकि ये स्टॉक मार्केट में भी है, इंटरेस्ट भी कंपनी पे करती है क्योंकि इस कंपनी के पास थोड़ा सा कर्ज है। अब ये कंपनी आप देख सकते हैं यहाँ पे ईयरली किस तरीके से नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है। 2019-20 में तो इसको लॉस हुआ है, लेकिन 20-21 में ज़बरदस्त प्रॉफिट हो रहा है। और अभी आप देखेंगे ना तो इनका मार्च का भी क्वार्टर का रिजल्ट अभी नहीं आया है। तो ये कंपनी पे नज़र बना के रखिए, वॉच लिस्ट में लगा के रखिएगा। साथ में यदि आप देखेंगे तो कंपनी के पास रिजर्व लगातार कंटिन्यू इनका रिजर्व बढ़ता जा रहा है, एक सौ सोलह, उनतीस, फिर एक सौ पचहत्तर, अब तीन सौ चौबीस। कंपनी के पास डेप्थ भी है, ध्यान दीजिएगा कंपनी का जितना मार्केट कैप उससे ज़्यादा बोरोइंग है। ये कंपनी डेप्थ फ्री नहीं है, लेकिन दोनों कंपनियाँ जो आगे वाली हैं वो बिल्कुल डेप्ट फ्री हैं। अब साथ में बात करेंगे इनके साथ में कि ये इनका रिजर्व भी तो है, लेकिन साथ में बोरोइंग भी है, तो इस कंपनी को नज़र में बना के रखिएगा। लेकिन इसमें एंट्री का मैंने, मैंने मेरा कोई अभी सलाह नहीं है कि इसमें आप जाके एंट्री करिए, बस इसको वॉच लिस्ट पे लगा रखिएगा, इसका क्वार्टरली रिजल्ट आने दीजिएगा। साथ में यदि आप देखेंगे यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग भी लगातार प्रमोटर अपना माल उठा उठा रहे हैं, देख रहे हैं sixty seven point nine two से दिसंबर से मार्च में 2022 में उनहत्तर परसेंट उन्होंने अपना माल उठा रखा है। पब्लिक के पास मात्र तीस परसेंट है। अब इस स्टॉक के बारे में बात करें तो इस स्टॉक में मेरा नजरिया कि इसको वॉच लिस्ट पे बना के रखिएगा, इनका क्वार्टरली रिजल्ट आ जाने दीजिए, उसके बाद ही इसमें इस स्टॉक में एंट्री करना है। और एंट्री भी करिएगा तो बहुत ही मिनिमम स्टॉक लेके रखिएगा। आने वाले टाइम में जैसे स्टॉक आपको फिफ्टी परसेंट या हंड्रेड परसेंट का गेन दे, अपना प्रिंसिपल अमाउंट निकाल लीजिएगा, प्रॉफिट स्टॉक में से छोड़िए। दूसरा स्टॉक है वी एल एस फाइनेंस, जबरदस्त कंपनी है और ये स्टॉक डेप्थ फ्री है, बिल्कुल डेप्थ फ्री, इसके ऊपर कोई खर्च का नहीं है। वी एल एस फाइनेंस लिमिटेड ये primarily engage in the business of financial services. देखिए फाइनेंशियल सेक्टर की ये कंपनियां हैं टोटल, और ये कई चीज़ों में, कई सेगमेंट में ये वर्क करती हैं। अब आपको बता दें कि इनका जो मार्केट कैप आप देख सकते हैं, N S E B S E दोनों पे लिस्टेड है। मार्केट कैप पाँच सौ इक्यानवे, मात्र पाँच सौ इक्यानवे, माइक्रो कैप कंपनी है। करंट प्राइस एक सौ चौवन रुपये पे है। इसका हाई देख सकते हैं दो सौ पैंसठ, लो एक सौ चौदह का है। STOCK P two point one eight one eight का है, बहुत सस्ते में मिल रही है। साथ में बुक वैल्यू आठ सौ छः रुपये की, देखिए एक सौ चौवन पे चल रही है, आठ सौ छः इसका बुक वैल्यू, मतलब लगभग लगभग चार पाँच गुना सस्ता मिल रहा है अभी भी ये स्टॉक। डिविडेंड भी ये कंपनी हल्का फुल्का देती है। Return on capital employ nine point nine four का है, return on equity ten point six का है, फेस वैल्यू भी दस है। ये कंपनी मेरा मानना है अभी क्वार्टरली रिजल्ट इनका नहीं आया है, लेकिन आप देख सकते हैं सेल्स में एक सौ पंद्रह, पचासी, छियानवे, अठारह। इस कंपनी ये भी स्टॉक मार्केट में भी इन्वेस्टमेंट करती है, साथ में फाइनेंस सेक्टर में भी कई काम करती है, साथ में इनको अदर इनकम ज़बरदस्त आती रहती है ईयरली भी कभी कभी। अब यहाँ पे आप देखते हैं ना तो इनका जो प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट आप देखिए, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में आप देखिए कभी एक सौ आठ करोड़, फिर अस्सी करोड़, फिर नवासी करोड़, फिर तेरह करोड़। तो नेट प्रॉफिट आप देखें एक सौ पाँच करोड़, बहत्तर करोड़, अस्सी करोड़, पंद्रह करोड़। लेकिन अभी इनका जो ईयरली रिजल्ट यदि आप देखेंगे तो वहाँ बड़ा चेंज आपको मिलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कंटिन्यू इनका जो ईयरली सेल्स है कंटिन्यू ग्रोथ में है। साथ में यदि आप देखें नेट प्रॉफिट में भी कंटिन्यू बेहतरीन ग्रोथ है, चार करोड़, उनतालीस करोड़, दो सौ इक्कीस करोड़, दो सौ बहत्तर करोड़। तो अभी ये क्वार्टरली रिजल्ट आ जाने दीजिए, इसको वॉच लिस्ट पर लगा के रखिएगा। और ये स्टॉक जब चलेगा ना तो मैं आपसे इतना कह सकता हूँ कि इतना ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है कि हो सकता है कि Bajaj finance को भी ये टक्कर दे दे। अब आप बोलेंगे Bajaj finance को क्या, लेकिन ध्यान दीजिएगा इसको नज़र बना के रखिएगा। रीज़न क्या है आपके सामने मैं कुछ डाटा आपके सामने रखना हूँ। देखिए रिजर्व की बात करें तो इसका जो रिजर्व कंटिन्यू ग्रोथ है सत्रह सौ तेरह करोड़, तेईस सौ तिरानवे, अभी तीन हजार करोड़ का रिजर्व है इस छोटी सी कंपनी के पास, जिसका मार्केट कैप छह सौ करोड़ से कम है। कंपनी के पास कोई बोरोइंग नहीं, दो करोड़ कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि कंपनी के पास कैश ही बहुत ज़्यादा है। अभी आप देखेंगे ना कंपनी के पास अट्ठासी करोड़ का कैश है, देख सकते हैं यहाँ कंपनी के पास अट्ठासी करोड़ का कैश है, तो कंपनी डेप्थ फ्री है पहले से भी और कंपनी फ्यूचर में ज़बरदस्त return दे सकती है। मैं बोल रहा हूँ ना कि Bajaj finance को भी ये टक्कर दे सकती है, क्योंकि प्रमोटर होल्डिंग आप देखें पैंतालीस परसेंट की, एफ ने भी तीन परसेंट का माल ले रखा है, इक्यावन परसेंट पब्लिक के पास में भी है। लेकिन बस यही है कि क्वार्टरली रिजल्ट आ जाने दीजिएगा। तीसरी कंपनी का नाम है क्विस्ट कैपिटल मार्केट लिमिटेड। ये भी कंपनी ज़बरदस्त है, इसका रिजल्ट भी आ चुका है और देखिए ये भी आपका जो है फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, अपना भी एनालिसिस कर लीजिएगा, मैंने पहले डिस्क्लेमर दे दिया है। अब इसके साथ में बात करें, मार्केट कैप 290 करोड़ का है, मार्केट कैप 290 करोड़, मात्र छोटी सी कंपनी, और करंट प्राइस 290 पे, हाई इसका 375, लो 181 पे, स्टॉक पी 13.2 का है। और अभी आप देखें 817 इसका मार्क बुक वैल्यू है, उससे भी तीन गुना लगभग दो ढाई दो से ढाई गुना सस्ती मिल रही है। डिविडेंड भी कंपनी हल्का फुल्का देती है, return on capital employ 4.46 का है, return on equity 3.39 का है, फेस वैल्यू 10 है। ये तीनों कंपनियां जब चलेंगी ना तो वाकई ज़बरदस्त return दे सकती हैं। बस यही है कि मैं आपसे कहूँगा छोटा सा इन्वेस्टमेंट करिएगा, बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट मत करिएगा, क्योंकि ये कंपनी चलेंगी तो ज़बरदस्त return दे सकती हैं और नहीं चलेंगी तो कंसोलिडेशन फेज में बनी रहेंगी काफ़ी टाइम तक के लिए। सेल्स देखिए आठ करोड़, फिर सात करोड़, दो करोड़, फिर इक्कीस करोड़। तो कंपनी का जो सेल्स है ना कंटिन्यू थोड़ा सा देखा जाए तो अप एंड डाउन में लगा रहता है। नेट प्रॉफिट करें दो करोड़, दो करोड़, अभी सोलह करोड़, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट अभी इस क्वार्टर में इनको हुआ है। तो अभी मार्केट का सेंटिमेंट अच्छा होगा तो ये ये स्टॉक मुझे लगता है ज़बरदस्त return आपको दे सकता है। अभी आप देखेंगे ईयरली सत्रह करोड़, अठारह करोड़, छियालीस करोड़, आपको उनतालीस करोड़ का प्रॉफिट भी बात करें तेरह करोड़, नौ करोड़, पंद्रह करोड़, बाईस करोड़। अभी इस क्वार्टर में, मार्च क्वार्टर में इनका रिजल्ट आ चुका है, ज़बरदस्त इन्होंने प्रॉफिट दिखाया बाईस करोड़ का। और देखिए ईपीएस भी इनका ज़बरदस्त जंप किया है, फोर्टीन पॉइंट नाइन जीरो से ट्वेंटी का हो गया है। तो इस स्टॉक में मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में ब्रेकआउट तोड़ेगा तो ज़बरदस्त return दे सकता है। रिजर्व भी कंपनी के पास कंटिन्यू ग्रोथ में है, आठ सौ सात करोड़ का। बोरोइंग कंपनी के पास एक, एक भी पैसे का नहीं, कंपनी कर्जमुक्त है और ये आने वाले टाइम में ज़बरदस्त return दे सकती है। बस मेरा मोटिवेशन ये नहीं है कि आप आके खरीद लीजिए, बस अपना भी एनालिसिस करिएगा। डेप्टर डेज मात्र एक दिनों का है, कंपनी कोई भी काम करती है तो एक दिन में इनका पैसा आ जाता है। अब यहाँ पे देखिए प्रमोटर होल्डिंग, प्रमोट, प्रमोटर ने अपना माल दबा के उठा रखा है, देख रहे हैं, देखिए आप छियासी परसेंट से ज़्यादा का माल कम प्रमोटर ने ले रखा है और मात्र तेरह साढ़े तेरह परसेंट का माल जो है पब्लिक के पास में। तो इस स्टॉक में एक अच्छी खासी रैली आ सकती है। मेरा मानना है कि आप क्विस्ट कैपिटल में भी थोड़ा सा ले सकते हैं और वी एल एस फाइनेंस पे नज़र बनाइए, वो उसमें भी आप जा सकते हैं। लेकिन हाँ, इतना जरूर मैं कहूँगा कि थोड़ी ही, थोड़ा ही इन्वेस्टमेंट करिएगा। साथ में जैसे स्टॉक में आपको फिफ्टी परसेंट, हंड्रेड परसेंट का, फिफ्टी परसेंट का गेन दिखे, आप अपना प्रिंसिपल अमाउंट निकाल लीजिए। प्रॉफिट का स्टॉक, प्रॉफिट का जो स्टॉक हो आप लंबे समय के लिए होल्ड कर सकते हैं। ये तीनों स्टॉक हैं, आप नज़र बना के रखिएगा इन तीनों पे, आने वाले टाइम में ये धमाल कर सकते हैं, कमाल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ तीनों में आपको कौन सा स्टॉक अच्छा लगा जरूर कमेंट में लिखिएगा। साथ में ही अच्छा लगा है वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि बहुत सारे लोगों को जानकारी भी मिल सके। उसके साथ में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बेहतरीन इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।